दोस्तों ये देखिए, ये ग्राहक आया है और ये क्या शर्ट क्या है आपका पूरा ढीला है, लूज है ना, तो इसको क्या करना, फुट फिटिंग करना है।
हम्म हम्म बड़ा है।
हाँ, हाथ भी बहुत बड़ा है ना, हाथ को भी छोटा करना है, ओके। और ये भी पूरा ढीला है ना, लंबाई छोटा। Dhila Shirt Fitting Karne Ka Tarika इस वीडियो में आप लोग को देखने को सीखने को मिलेगा दोस्तों। को चाहिए कितना देखिए, ये लंबा कितना है आपका दोस्तों, लंबाई इसका पूरा है साढ़े अट्ठाईस है, ठीक है। कितना कर देंगे, छब्बीस कर देते हैं, ठीक है, ओके।
हाँ ठीक।
छब्बीस छब्बीस आपको लंबाई कर देंगे। हाथ भी इतना बड़ा है तो हाथ आपको इतना छोटा करना है, ठीक है। हाथ आपका ये पूरा कॉप जितना है दो इंची दो इंची छोटा करना है, तो इधर काट करके ऊपर ऊपर करना है, ठीक है। और ये ये भी आपका बहुत ज़्यादा ढीला है ना, हाँ, इसको भी इसको भी करना है, ठीक है।
हम्म जिला
ठीक है, आप बताइए ये इसको पूरा फिटिंग करना है ना, शर्ट को फिटिंग कैसे कर, करना है ना।
हम्म हम्म हाँ रेडीमेड रेडीमेड हाँ रेडीमेड पाँच सौ में।
ये आप रेडीमेड शर्ट लिए ना, रेडीमेड शर्ट है ना, कि, कि, कितना में खरीदे हैं आप? पाँच सौ रेडीमेड है ना, ऑनलाइन मंगाए ना दुकान में खरीदे?
दुकान में खरीदे।
दुकान से खरीदे, पाँच सौ रुपया दाम है, फिर भी इसका फिटिंग नहीं है। चलिए इस, इस वीडियो में आप लोग को फिटिंग कर बताएंगे दोस्तों, ठीक है, ओके। शर्ट का जो मेजरमेंट जो नापी ग्राहक ने दिया है दोस्तों, वह छब्बीस इंच लंबा लिए है दोस्तों, और सवा सवा ग्यारह इंच साइड पल्ला और तीरा होगा दोस्तों अठारह इंच लिए है दोस्तों। इस तरह से मैंने और नापी पर दागी दे रहा हूँ। देने के बाद इसको अब कटिंग किया जाएगा दोस्तों। इस तरह से देखिए साइड में हम सवा ग्यारह लिए और तीरा में है जो ज़्यादा है, इसको हमको अठारह इंच रखना है। नीचे तरफ मैं चौक का दाग देने के बाद ये चाइना मॉडल होगा दोस्तों, चाइनीज़ की तरह मैंने इसको मॉडल कर दिया और दाग दे दिया। अब इसको मैं चौक का दाग देने के बाद ही आप लोग कटिंग कीजिएगा, नहीं तो आप लोग गलती करते बिना दाग दिए हुए कटिंग कर लेते। अब मैं साइड तरफ काट रहा हूँ दोस्तों, साइड तरफ जितना है सवा ग्यारह रखने के बाद इसको मैंने काट दिए। इसके बाद ये हाथ को भी अलग कर लिए ताकि क्या होगा, रेडीमेड शर्ट हो या loose shirt फिटिंग करने का यही तरीका है दोस्तों। इसी तरीका से आप भी फिटिंग कर सकते हैं। और हाथ का भी लंबाई कुछ ज़्यादा है इसलिए मैं दो इंची ज़्यादा है। अब हाथ को चौबीस इंची में यहाँ पर दागी दे रहा हूँ दोस्तों। चौबीस इंची दागी देने के बाद और हाफ इंची ज़्यादा लेते हैं, इस तरह साढ़े चौबीस दाग दिए। देने के बाद इसको मैं अब हाथ को भी काट काट कर छोटा कर रहा हूँ, ठीक है। इस तरह से एक हाथ कर रहा हूँ, यही फार्मूला से दोनों हाथ को भी बैठा करके मैं दोनों हाथ को भी एक ही नापी से कर लेता हूँ। तीरा अठारह इंची चाहिए दोस्तों। अठारह इंची लेने के बाद और सिलाई के लिए हाफ इंची मार्जिन रख देंगे। इसके बाद इसको हम सेटिंग करके कटिंग कर लिए दोस्तों। ये मेरा तीरा। अब आइए सीधा मशीन में जाते हैं और सिलाई करते हैं दोस्तों। इस तरह से मैंने सामने सीधा पोजीशन को ही इस तरह से मैं सिलाई कर रहा हूँ साइड तरफ, और इस तरह साइड करने के बाद इस तरह से मैं सिलाई अब दोनों पल्ला को मिलाते हुए मैं सिलाई कर रहा हूँ। और वाले शर्ट को मैं सीधा पोजीशन में सिलाई कर रहा हूँ। अब शर्ट को मैं उल्टा करके इधर चाप और सिलाई सिलाई दे दूंगा ताकि ये पुचड़ा अंदर में रहेगा। ये डबल सिलाई दे दिए ऊपर सामने तरफ और पीछे तरफ, ताकि क्या होगा ये ओरिजिनल की तरह हो जाएगा, इसमें इंटरलॉक करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस तरह से मैं अब अंदर।
और सेम यही तरीका से मैंने दोनों तरफ साइड पल्ला को और सिलाई कर दी है ताकि मेरा ये जो फिटिंग का नाप जो था वह हो गया। अब शर्ट के नीचे तरफ मैं सिलाई कर रहा हूँ दोस्तों। ये पर चाइनीज़ मॉडल होगा, ये दो बार सिलाई करना पड़ेगा। एक बार पहले चांस में इस तरह से एक चाप देते हुए मैं सिलाई पूरा घुमा दिए, इसके बाद फिर और एक बार मोड़ रहा है दोस्तों। इस तरह से मैंने दो बार यहाँ पर करना पड़ेगा। बहुत के पास चाप रहता है वो एक एक बार में हो जाएगा, मगर ये हम लोग के पास दो बार सिलाई करना पड़ेगा तभी जाकर के ये हम लोग फिनिशिंग कर पा रहे हैं। इस तरह से मैं ये अब पूरा राउंड इसको नीचे तरफ सिलाई और ये सिंगल सिलाई मैं चारों नीचे तरफ पूरा घुमा दिए। अब मैं शर्ट को फिर नीचे तरफ दूसरा बार मोड़ रहा हूँ। एक बार मोड़ने के बाद दूसरा बार मोड़ना, दो बार मोड़ना पड़ रहा है यहाँ पर। इस तरह से मैं अब इसको पूरा और एक चाप की दूरी के हिसाब से पूरा नीचे तरफ सिलाई आप सही सलामत और एक नापी के हिसाब से करना पड़ेगा, कर लीजिए। अब मैं हाथ को ज्वाइन करना है दोस्तों, हाथ और बॉडी के साथ इस तरह से मैं अब नीचे से इस तरह से जोड़ रहा हूँ दोस्तों। दोनों जॉइंट को आगे पीछे थोड़ा सा रखते हुए और इस तरह से दोनों पल्ला को समान रखते हुए हाथ का और बॉडी का समान बराबर, इसमें चाप सिलाई नहीं दिया जाएगा। इस तरह से मैं यही तरीका से दोनों हाथ को भी जॉइंट कर रहा हूँ और कर दिया। आप लोग भी इसी तरीका से कीजिएगा। और ये मेरा शर्ट सिलाई कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसको इंटरलॉक करना है।
दोनों बाजू को मैं अब इंटरलॉक कर रहा हूँ। इंटरलॉक करने से क्या वो सूता निकलेगा नहीं और आपका मशीन नहीं है तो सिलाई मशीन से ही इंटरलॉक कैसे करें, इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल चुके हैं, उस वीडियो को जरूर देख करके आप घर पर ही सिलाई मशीन से इंटरलॉक कर सकते हैं। इंटरलॉक मशीन खरीदने का जरूरत नहीं।
देखने लगेगा नया की तरह देखने को लगेगा, ऑल्टर आपको नहीं दिखाई देगा। इस तरीका से मैं अब दोनों हाथ को इस तरह से मैं इंटरलॉक कर कर रहा हूँ दोस्तों। इस तरह से इंटरलॉक करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद इंटरलॉक करने के बाद अब आयरन करता हूँ दोस्तों। ये अंदर तरफ, अंदर भीतर तरफ ही पहले आयरन करना पड़ेगा, ताकि क्या होगा, ये जो सिलाई किया हुआ सब कपड़ा को मैं जो फूला हुआ रहता है वो उसको बैठा देंगे और ऊपर तरफ कुछ खींच लेता है उसको भी वो सही अपने पोजीशन में आ जाएगा। इस आयरन में कंप्लीट कर रहा हूँ। इस तरह से आयरन कंप्लीट पूरा और नया की तरह हो जाएगा। ये देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों। चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन दबा करके ऑल में रखिएगा। और आपका समय मिला तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने प्ले का लिंक डाल चुके हैं, वहाँ पर भी बहुत सारा वीडियो देखिए। दूसरा वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।